तो नमस्कार, आपका स्वागत है the science hub में। आज दोस्तों मैं क्लास सिक्स में जो साइंस का चैप्टर है वह फोर्टीन चैप्टर है। कौन सा दोस्तों चैप्टर है? फोर्टीन चैप्टर है, जिसका टॉपिक है जल। जिसका टॉपिक है दोस्तों जल। जल एक बहुत अहम पदार्थ है जिसका हम अपने दैनिक जीवन में उपयोग करते हैं, चाहे खाना पकाने में हो, चाहे नहाने में हो, कपड़े धुलने में हो, बहुत सारे उपयोग जल के हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि जल है क्या। जल एक रंगहीन, स्वादहीन, गंधहीन एक रासायनिक पदार्थ है जिसका सूत्र होता है एच टू ओ, जिसका सूत्र होता है एच टू ओ। अब बात करेंगे दोस्तों जल के स्रोत क्या होते हैं, जल हमें कहाँ से प्राप्त होता है? नदियों से, तालाबों से, समुद्र से, नहरों से, भूमि से, वर्षा से, विभिन्न प्रकार के ये जल के स्रोत हैं। जल होता क्या है, इसका वाष्पीकरण भी होता है, संघनन की भी क्रिया होती है दोस्तों, बादल कैसे बनते हैं, ये सब चीज़ें मैं आपको इस चैप्टर में बताने वाला हूं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। देखिए एक चित्र दिया गया है चौदह दशमलव एक, पानी के उपयोग। देखिए एक चित्र में दिया गया एक बच्चा नहा रहा है, कुछ कपड़े धुल रहे हैं, कुछ महिलाएं पानी भर रही हैं। ये सब क्या है? ये सब पानी के यानी कि जल के उपयोग दिए गए हैं दोस्तों। हम कितने जल का उपयोग करते वो आपको ही आंकड़ा लगाना, आप कितने जल का उपयोग करते हैं। ये देखिए एक टेबल दी गई है चौदह दशमलव एक, आपके परिवार द्वारा एक दिन में उपयोग होने वाले जल की मात्रा का अनुमान लगाइए। आप अपने से सोचिए आप एक दिन में कितने जल का उपयोग करते हैं। दोस्तों हम बता दें अपनी पृथ्वी पर दो बटे तीन भाग पर जल है, यानी कि पृथ्वी का टोटल भाग तीन है, उसमें से दो भाग पर क्या है दोस्तों? जल है, यानी कि पृथ्वी पर सत्तर प्रतिशत जल है दोस्तों। और जल जो है उसका हंड्रेड परसेंट हम बता दें वो पीने योग्य कितना है, सागरों में कितना है, वो भी हम आपको दोस्तों बता। दोस्तों जो सागर में पानी है वह है सत्तानवे दशमलव पाँच। कितना है दोस्तों? सत्तानवे दशमलव पाँच सागर एवं महासागरों में उपस्थित है दोस्तों। अब बचा मात्र दो दशमलव पाँच प्रतिशत पानी जो कि हमारे पीने योग्य है। वह किस रूप में है दोस्तों? जो एक प्रतिशत पानी है वह भूमि के नीचे है और जो एक दशमलव पाँच प्रतिशत पानी है वह ध्रुवों के रूप में यानी कि बर्फ के रूप में एकत्रित है दोस्तों। इसलिए हम बताएंगे आपको कि जो आपको पीने योग्य पानी है उसकी मात्रा बहुत कम होती है। इसीलिए कहीं ना कहीं आपने स्लोगन लिखा होगा, जल ही जीवन है, जल को आप बर्बाद ना करें दोस्तों। आगे देखिए दोस्तों हम बताते हैं आपको, ये देखिए <clears throat> हम जल कहाँ से प्राप्त करते हैं? हमने आपको बताया है नदियों से, झरनों से, तालाबों से इत्यादि से, या हैंड पंपों से, नलकूपों से, नहरों से इत्यादियों से हम पानी कहाँ से प्राप्त करते हैं। ठीक है दोस्तों, अब जो वक्त चल रहा इस टाइम लगभग हर जगह समर का प्रावधान हो गया। लोग अपने घर पर समर का इस्तेमाल करते हैं और समर क्या करता है, जो भूमिगत जल है उसको वो बाहर निकालता है, उसके बाद उस जल का हम उपयोग भी करते हैं और बहुत से लोग उस जल को बर्बाद भी करते हैं दोस्तों। आगे देखिए दोस्तों, एक चित्र दिया गया है चौदह दशमलव दो, नदियों, झीलों, नलकूपों या कुओं से जल टोटियों में आता है। देखिए चित्र में दिया गया है दोस्तों। अब आगे देखते हैं जल चक्र। जल चक्र क्या होता है दोस्तों, ये मैं आपको बहुत अच्छे से समझाता हूँ दोस्तों। जैसे कहीं पानी भरा हुआ है, वो धीरे धीरे क्या होगा, वाष्पित होगा, यानी कि उसके अंदर वाष्पीकरण की क्रिया होगी और वो धीरे धीरे ऊपर आसमान की ओर जाएगा। छोटी छोटी बूंदें क्या होंगी, बनती जाएंगी। जब ये बूंदें बनती जाएंगी यही धीरे धीरे बादल का रूप धारण करेंगी। जब बादल बन जाएंगे दोस्तों, बादल क्या करेंगे, फिर से बारिश करा देंगे दोस्तों। अब देखते हैं जल चक्र, इसके अंतर्गत जो टॉपिक है जल के विलुप्त होने की युक्ति। देखते हैं दोस्तों, जैसे फर्श पर या कोई कपड़ा हो, इनको सबको हम गीला कर दें, कुछ समय बाद धीरे धीरे जल यहाँ से विलुप्त हो जाता है। और वो विलुप्त होता है, जाता कहाँ है, वह वाष्पीकरण की क्रिया के माध्यम से विलुप्त दोस्तों हो जाता है। देखिए चित्र चौदह दशमलव चार, अलगनी पर सूखते कपड़े, गीले कपड़े हमने डाले थे दोस्तों, कुछ समय बाद वह सूख जाते हैं। किस क्रिया के कारण? वाष्पीकरण की क्रिया के माध्यम से सूख जाते हैं दोस्तों। आगे देखते हैं दोस्तों, हम देखते हैं, बताते हैं आपको क्रियाकलाप दो। देखिए क्रियाकलाप दो में क्या दिया गया है, हमें दो प्लेटें लेनी है, जैसा कि चित्र इसमें दी गई हैं। सूर्य के प्रकाश, धूप और छाया में जल का वाष्पन, चित्र है चौदह दशमलव पाँच। इसमें हम आपको समझाते हैं। दो प्लेटें दी गई, एक प्लेट डायरेक्ट सूर्य प्रकाश के समक्ष रखी गई है, एक प्लेट है जिसमें जल भरा हुआ वह छाया में रखी गई है। अब आपको बताना है कि किसमें अधिक वाष्पीकरण की क्रिया होगी। दोस्तों जो प्लेट डायरेक्ट सूर्य प्रकाश के समक्ष रखी गई है उसमें वाष्पीकरण की क्रिया तेजी होगी, और जो छाया में रखी गई है उसमें जो वाष्पीकरण की क्रिया है वह थोड़ी सी धीमी होगी, लेकिन उसमें भी वाष्पीकरण की क्रिया होगी। क्यों होगी? क्योंकि सूर्य के प्रकाश से आसपास की वायु है वह गर्म हो जाती है, जिससे तापमान बढ़ जाता है और वाष्पीकरण की क्रिया तेजी से होती है दोस्तों। अब हम आपको बताते हैं आगे देखिए दोस्तों, पौधों द्वारा जल की क्षति। देखिए दोस्तों, पौधे क्या करते हैं, अपनी जड़ों के माध्यम से पानी को ऊपर ले लेते हैं और बिना जल के कोई भी पौधा सरवाइव या जीवित नहीं रह सकता है दोस्तों। ठीक है, सभी पौधों को वृद्धि के लिए जल की आवश्यकता होती है। पौधे इस जल की कुछ मात्रा का उपयोग अपना भोजन बनाने में करते हैं तथा कुछ मात्रा को अपने विभिन्न भागों में सुरक्षित रखते हैं। पौधे इस जल का शेष भाग वाष्पोत्सर्जन प्रक्रम द्वारा जल वाष्प के रूप में वायु में मुक्त कर देते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, वायु में जल वाष्पन तथा संघनन के प्रक्रमों द्वारा प्रवेश करता है। क्या यह जल सदा के लिए लुप्त हो जाता? नहीं, यह हमें पुनः प्राप्त होता है दोस्तों। अब बात करते हैं बादल कैसे बनते हैं। देखिए दोस्तों, बादल के बारे में हम आपको बता दें। देखिए दोस्तों, पहले आपको चित्र दिखा दें चौदह दशमलव छः। बर्फ व जल से भरे गिलास के बाहरी पृष्ठ पर प्रकट जल की बूंदें, ये किस माध्यम से जल की बूंदें बाहर एकत्रित हो जाती हैं? संघनन के माध्यम से। दोस्तों हम आपको बता दें संघनन क्या होता है। सबसे पहले हम थोड़ा सा पानी लेते हैं, उसको गर्म करते हैं, वह वाष्प में परिवर्तित हो जा हो जाता है, यानी कि वाष्पीकरण की क्रिया हो जाती है। उसी वाष्प को जब हम फिर से जल के रूप में परिवर्तित कर देते हैं, वह दोस्तों संघनन की क्रिया कहलाता है। देखिए दोस्तों, अब बताते हैं बादल कैसे बनते हैं। जल को पृथ्वी के पृष्ठ पर पुनः वापस लाने में संघनन प्रक्रम की एक महत्वपूर्ण भूमिका होती है, जैसा कि मैंने आपको संघनन के बारे में बता दिया है दोस्तों। संघनन कैसे होता है, यह कैसी क्रिया होती है, ये मैंने आपको बताया दोस्तों। अब देखते हैं जैसे जैसे वायु क्या होती है, ऊपर उठती, यानी कि जल का वाष्पीकरण हो रहा है तो वह धीरे धीरे वायु कहाँ उठेगी, ऊपर उठेगी। और जैसे जैसे ऊपर उठेगी वैसे वैसे ताप कम होगा। जब ताप कम होगा तो वायु कैसी हो जाएगी, ठंडी हो जाएगी। पर्याप्त ऊंचाई पर वायु इतनी ठंडी हो जाती है कि इसमें उपस्थित जल वाष्प संघनित होकर छोटी-छोटी जल की बूंदें, जिन्हें कि जल कणिका कहते हैं, इनमें ये परिवर्तित हो जाती हैं। ये छोटी जल कणिकाएँ जो वायु में तैरती हैं हमें बादलों के रूप में दिखाई देती हैं। ये देखिए दोस्तों, चौदह दशमलव सात में आपका बादल दिखाया गया। देखिए बादल दिखाया, कितना सुंदर बादल दिखाया गया दोस्तों। आगे देखते हैं दोस्तों, इनमें से कुछ जल की बूंदें इतनी भारी हो जाती हैं कि वे नीचे गिरने लगती। इन गिरती हुई बूंदों को हम क्या बोलते हैं, वर्षा कहते हैं। और सभी लोगों ने वर्षा का आनंद कभी ना कभी दोस्तों लिया होगा। इस प्रकार वाष्पन तथा वाष्पोत्सर्जन द्वारा जलवायु में चला जाता है, बादल बनते हैं और वर्षा ओले तथा हिम के रूप में जल पुनः धरती पर वापस आ जाता है।
अब देखिए दोस्तों, जो टॉपिक है पुनः महासागरों की ओर, तो मैंने आपको बताया था पृथ्वी पर जितने भी महासागर या सागर हैं उनमें जो पानी है वह सत्तानवे दशमलव पाँच प्रतिशत उपस्थित है दोस्तों। देखते हैं अब आगे, वर्षा तथा हिम के रूप में पृथ्वी के विभिन्न भागों में आए जल का क्या होता है? प्रायः समस्त भूपृष्ठ महासागरों के तल से ऊंचे हैं। वर्षा तथा हिम के रूप में भूमि पर गिरा अधिकांश जल अंततः महासागरों में वापस चला जाता है। यह विभिन्न विभिन्न ढंगों से होता है दोस्तों। अब देखिए, पर्वतों पर हिम पिघलकर जल बन जाती, यह जल पहाड़ों से झरनों तथा नदियों के रूप में नीचे गिरता है। ठीक है, कुछ जल जो वर्षा के रूप में भूमि पर गिरता है वह भी नदियों और झरनों के रूप में बह जाता है। अधिकांश नदियां भूमि पर लंबी दूरी तय करती और अंततः किसी समुद्र या महासागर में गिर जाती हैं। और कुछ नदियां क्या होती जो झीलों में बह जाती है, झीलों का भी निर्माण करती हैं। वर्षा का जल भी झीलों तथा तालाबों को भर देता है। वर्षा के जल का कुछ भाग भूमि द्वारा सोख लिया जाता है और मृदा में विलुप्त हुआ प्रतीत होता है। इस जल का कुछ भाग वाष्पन तथा वाष्पो उत्सर्जन द्वारा ही होता है दोस्तों। अब देखते हैं दोस्तों, ये देखिए चित्र चौदह दशमलव आठ, वर्षा का जल झरनों और नदियों के रूप में बहता है और किसी न किसी माध्यम से वह जाकर कहाँ मिल जाता है, सागर या महासागर में मिल जाता है। अब देखिए दोस्तों, जो शेष जल बचता है वह धीरे धीरे कहाँ, भूमि के नीचे रिश्ता जाता है, यानी कि भूमि में रिश्ता जाता है। इस जल का अधिकांश भाग क्या कहलाता है, भौम जल के रूप में हम उसे इस्तेमाल करते हैं। और कैसे उसको भूमि से निकालते हैं, नलकूप, हैंडपंप इत्यादि के माध्यम, यानी कि समर के माध्यम से भी हम इसको बाहर निकालते हैं और उसके बाद इसका हम उपयोग करते हैं दोस्तों। ये देखिए चित्र आपको दिया गया है चौदह दशमलव नौ जल चक्र। देखिए इस चित्र के बारे में मैं आपको समझा दूं। देखिए एक तालाब दिया गया है, धीरे धीरे वाष्पीकरण की क्रिया हो रही है और यह बूंदें ऊपर एकत्रित हो जाती है और बादल के रूप में परिवर्तित हो जाती हैं। जब बादल की बूंदें, बादल जब बन जाता है तो इसकी बूंदें कुछ भारी भी हो जाती हैं। जब वह भारी हो जाती हैं तो वह नीचे गिरती हैं। जब वह नीचे गिरती हैं तो वह वर्षा के रूप में गिरती हैं। वापस जल कहाँ आ जाता है, फिर से तालाब, नदियों, झरनों इत्यादि में आ जाता है। इसी को दोस्तों हम जल चक्र या जल चक्रण कहते हैं। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं आगे। दोस्तों अब बहुत अहम टॉपिक है, यदि भारी वर्षा हो तो क्या होगा। स्वाभाविक है, अगर अत्यधिक वर्षा होगी दोस्तों तो यह किसी न किसी बाढ़ के रूप में परिवर्तित होगा। हमने सुना है, अक्सर टीवी में देखा होगा, किसी न किसी राज्य की न्यूज़ देखी होगी कि उस राज्य में बाढ़ आ गई।
उत्तर बिहार में बाढ़ आ गई, या यूपी में बाढ़ आ गई, या महाराष्ट्र में बाढ़ आ गई, इत्यादि चीज़ें हम सुनते रहते हैं, न्यूज़ में हम जानते रहते हैं। जब लगातार बारिश होती है, ठीक है दोस्तों, और लगातार बारिश होती रहती, वो क्या करती है, वो एक बाढ़ का रूप धारण कर लेती है, जैसा कि चित्र चौदह दशमलव दस में दिखाया गया है। भारी वर्षा के बाद का दृश्य दोस्तों, जब भारी वर्षा हो जाएगी तो आने जाने में समस्याएं हो जाएंगी, पढ़ने में समस्याएं हो जाएगी, कहीं हम गाड़ी नहीं ले जा सकते हैं, विभिन्न प्रकार की दोस्तों समस्याएं हो जाएंगी। और जो पीने वाला पानी है वो भी सुरक्षित नहीं रहेगा, क्योंकि जो प्रदूषित पानी है उसको हम नहीं पी सकते हैं, उसे विभिन्न प्रकार की बीमारियां होती हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, जिससे अब जब बाढ़ आएगी तो इससे होगा क्या दोस्तों, जो तालाब हैं, झीलें, इनका सबका जल स्तर बढ़ जाएगा। बहुत सारे खेत, वन और बहुत सारे गांव, शहर जलमग्न भी हो सकते हैं। पालतू जानवर, संपदा और मानव जाति को भी अपार क्षति हो सकती है दोस्तों। आगे देखिए, किसी बाढ़ग्रस्त क्षेत्र का दृश्य चौदह दशमलव ग्यारह देख सकते हैं आप लोग किस तरीके से लोग अपनी जान की सुरक्षा के लिए या यूं कहें जान को बचाने के लिए पेड़ों पर बैठे हैं, घर की छतों पर बैठे हैं। इसमें देखिए पानी किस तरीके से जानवरों को बहा कर लिए जा रहा है दोस्तों, देखा आप लोगों ने। अब देखते हैं दोस्तों, यदि काफ़ी समय तक वर्षा न हो तो क्या होगा दोस्तों। देखो दोस्तों, वर्षा हो या ना हो, लेकिन जो वाष्पीकरण की क्रिया है वह दोस्तों लगातार होती रहेगी। अगर लंबे समय तक वर्षा नहीं होगी तो जो भूमि की ऊपरी परत है उसमें वाष्पीकरण की क्रिया होती रहेगी लगातार, जिससे वह क्षेत्र सूखा घोषित हो जाएगा, यानी कि वो पूर्णतया सूखा हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आगे हम बताते हैं सूखे की स्थिति में क्या हो सकता है दोस्तों। सूखे की स्थिति में खाद्यान्न और चारा प्राप्त करना दुर्लभ हो जाता है। कदाचित आपने हमारे देश या संसार के कुछ भागों में पड़े सूखे के बारे में सुना होगा। क्या आपको जानकारी है कि इन क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को किन किन कठिनाइयों का दोस्तों सामना करना पड़ता है? इन परिस्थितियों में पशुओं और वनस्पति का क्या होता है? ये सब चीज़ें दोस्तों विभिन्न प्रकार की दोस्तों समस्याएं हो जाती हैं। जानवरों को चारा कैसे लाएंगे, अपने भोजन की व्यवस्था कैसे करेंगे, आएंगे जाएंगे कैसे, लोगों के घर के घर डूब जाते हैं, बहुत से लोग या जानवर भी मर जाते हैं बाढ़ में। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं हम जल को कैसे संरक्षित कर सकते हैं। देखिए, पृथ्वी पर उपलब्ध जल का केवल एक छोटा सा भाग ही पौधों, जंतुओं तथा मनुष्यों के प्रयोग के लिए उपयुक्त है। वह छोटा भाग कितना प्रतिशत है? दो दशमलव पाँच प्रतिशत, जिसमें से एक प्रतिशत आपका जो जल है वह भूमि के नीचे है और जो डेढ़ प्रतिशत जल है वह किसके ध्रुव यानी कि बर्फ के रूप में एकत्रित है दोस्तों। तो एक प्रतिशत जल ही है जिसका उपयोग कौन-कौन करता है? पौधे भी करते, जानवर भी करते और मनुष्य भी इसका प्रयोग करते हैं, जिसे सीधे उपयोग में नहीं लाया जा सकता। जब भौम जल का स्तर अत्यधिक गिर जाता है तब भौम जल का और अधिक उपयोग नहीं कर सकते। पृथ्वी पर जल की कुल मात्रा समान रहती है, परंतु उपयोग के लिए उपलब्ध जल की मात्रा अत्यंत सीमित है। ठीक है दोस्तों, देखिए दोस्तों हम आपको चित्र दिखाते हैं चौदह दशमलव बारह। इसमें क्या दिया गया है? जल एकत्र करने के लिए लंबी कतार। दोस्तों आपने शहरों में, गांव में, बहुत या कस्बा में ऐसी बहुत सी जगह देखी होंगी जहां पानी पीने के लिए बहुत अधिक समस्या होगी। लोग पानी पीने के लिए लाइन में लगते हैं, यानी कि कतारों में लगते हैं, उसके बाद पानी को भरते हैं, क्योंकि जो पीने वाला पानी है उसकी मात्रा बहुत कम है दोस्तों। अब आते हैं वर्षा के जल का संग्रहण। अब देखें, देखते हैं इसको हम कैसे संग्रहित करते हैं। इसके दो तरीके हैं। छत के ऊपर वर्षा जल संग्रहण, इसमें क्या होता है, हम किस तरीके से घर बनाए, देखिए आपको दिखाते हैं चित्र चौदह दशमलव ग्यारह। छत पर वर्षा जल संग्रहण। हमने इस तरीके से छत जो है उसको बनाया है कि जब बारिश होगी, बारिश का पानी हमारे छत पर एकत्रित हो जाएगा, पाइप के माध्यम से हम उसे भूमि के अंदर ले जाएंगे और उसे काफ़ी समय तक सुरक्षित रखेंगे ताकि वह निस्यंदित हो जाए, यानी कि जो धूल कण है उसके अंदर वो बैठ जाए और उस पानी का हम इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस पानी का हम देखिए कपड़े धुलने में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, अपने घर में भी उपयोग कर सकते हैं और फिल्टर करके इसको हम पीने में भी प्रयोग दोस्तों कर सकते हैं। और धीरे-धीरे ये जल भूमि के अंदर रिसेगा तो इससे दोस्तों क्या होगा, जो आपका भौम जल है, वाटर लेवल है, वो धीरे-धीरे बढ़ेगा, जिससे जो पीने की पानी की किल्लत है वह दोस्तों ख़त्म होगी। और दूसरा तरीका बता दें, सड़क के किनारे बनी नालियों द्वारा एकत्रित वर्षा का जल भूमि में सीधे पहुंचा देना चाहिए। अगर जो सड़क किनारे नालियां बनती हैं, अगर ये इनका जो बेस है, आधार है, वह कच्चा रहेगा तो उससे क्या होगा, पानी धीरे-धीरे भूमि के अंदर रिसेगा, जिससे जो भौम जल है यानी भूमि का जल है उसका स्तर दोस्तों बढ़ जाएगा। अब आगे देखते हैं प्रमुख शब्द: बादल, संघनन, सूखा, वाष्पन, बाढ़, ओला, महासागर, वर्षा जल संग्रहण, हिम, जल वाष्प, जल चक्र इत्यादि दोस्तों। अब देखते हैं आगे सारांश पर आते हैं। जल जीवन के लिए आवश्यक है। वायु में वाष्पन और वाष्प उत्सर्जन से जल वाष्प मिलती रहती है।
जल वाष्प वायु में संघनित होकर छोटी छोटी जल की बूंदें बनाती हैं, जो बादल जैसे दिखाई देते हैं। बहुत सी छोटी जल की बूंदें परस्पर मिलकर वर्षा, हिम अथवा ओले के रूप में गिरती हैं। वर्षा, ओले तथा हिम नदियों, झीलों, तालाबों, कुओं तथा मिट्टी में जल की पुनः पूर्ति करते हैं। महासागरों तथा जलीय भागों के बीच जल के संग्रहण को जल चक्र कहते हैं। अत्यधिक वर्षा से बाढ़ आती है, जबकि लंबे समय तक वर्षा न होने से सूखा भी आता है। पृथ्वी पर उपयोग करने योग्य जल की मात्रा सीमित है, यानी कि पीने वाले पानी की, इसलिए विवेकपूर्ण इसका उपयोग करना चाहिए। अब आते हैं अभ्यास प्रश्न पर। देखिए, पहला प्रश्न दिया गया, नीचे दिए गए रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी। का नंबर देखिए, जल को वाष्प में परिवर्तित करने के प्रक्रम को क्या कहते हैं दोस्तों? वाष्पीकरण कहते हैं। खा नंबर देखिए, जल वाष्प को जल में परिवर्तित करने के प्रक्रम को क्या कहते हैं? संघनन कहते हैं। गा नंबर देखिए, एक वर्ष या इससे अधिक समय तक वर्षा ना हो तो उस क्षेत्र में क्या हो जाएगा दोस्तों? सूखा आ जाएगा। अब घा नंबर देखिए, अत्यधिक वर्षा होगी तो दोस्तों बाढ़ आ जाएगी। क्या आ जाएगी? बाढ़ आ जाएगी। अब देखते हैं प्रश्न नंबर दूसरा, नीचे लिखे नीचे लिखे में से प्रत्येक का यह वाष्पन अथवा संघनन के कारण से है। बताते कौन संघनन की क्रिया के माध्यम से होता है, कौन वाष्पन की क्रिया के माध्यम से होता है। देखिए का नंबर, ठंडे जल से भरे गिलास की बाहरी सतह पर जल की बूंदों का दिखना, ये किसके कारण होता है दोस्तों? संघनन के कारण होता है। खा नंबर देखिए, गीले कपड़ों पर इस्त्री करने पर भाप का ऊपर उठना वाष्पीकरण है। गा नंबर, सर्दियों में प्रातः काल कोहरे का दिखना क्या होता है? संघनन के कारण होता है। घा नंबर देखिए, गीले कपड़े से पोंछने के बाद श्याम पट कुछ समय बाद सूख जाता है। तो क्यों सूख जाता है? वाष्पीकरण के कारण। ड़ा नंबर देखते हैं, गर्म छड़ के ऊपर जल छिड़कने से भाप का ऊपर उठना, यह दोस्तों किसके कारण होता है? वाष्पीकरण के कारण होता है। अब आते हैं प्रश्न तीन पर, निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य हैं? का नंबर देखिए, वायु में जल वाष्प केवल मानसून के समय में उपस्थित रहती है। गलत, क्योंकि जो जल वाष्प की क्रिया है वो हमेशा होती रहती है। खा नंबर देखिए, जल महासागरों, नदियों तथा झीलों से वाष्पित होकर वायु में मिलता है, परंतु भूमि से वाष्पित नहीं होता। गलत है दोस्तों। गा नंबर देखिए, जल के जल वाष्प में परिवर्तन की प्रक्रिया वाष्पन कहलाती है। सही है, इसको वाष्पीकरण भी कहते हैं। घा नंबर देखिए, जल का वाष्पन केवल सूर्य के प्रकाश में ही होता, गलत है दोस्तों, गर्म वायु पर भी होता है। ड़ा नंबर देखिए, वायु की ऊपरी परतों में जहां यह और अधिक ठंडी होती है, जल वाष्प संघनित होकर छोटी-छोटी जल कणिकाएं बनाती है दोस्तों, यह सही है। अब देखते हैं प्रश्न नंबर चार, मान लीजिए कि आप अपनी स्कूल यूनिफॉर्म को वर्षा वाले दिन सूख शीघ्र सुखाना चाहते हैं, यानी कि जल्दी सुखाना चाहते हैं, क्या इसे किसी अंगीठी या हीटर के पास फैलाने पर इस कार्य में सहायता मिलेगी? यदि हाँ तो कैसे? बिल्कुल दोस्तों, हम सभी जानते हैं जहाँ का तापमान अधिक होता है वहाँ पर वाष्पीकरण की क्रिया तेज होती है। जब हम अपनी गीली यूनिफॉर्म को अंगीठी या हीटर के पास ले जाएंगे तो वहाँ की आसपास की जो वायु होगी दोस्तों वह गर्म होगी। गर्म होने के कारण वहाँ पर वाष्पीकरण की क्रिया तेज होगी और आपकी यूनिफॉर्म जल्दी सूख जाएगी। अब देखते हैं प्रश्न नंबर पाँच। एक जल की ठंडी बोतल रेफ्रिजरेटर से निकालिए और इसे मेज पर रखिए। कुछ समय पश्चात आप इसके चारों ओर जल की छोटी-छोटी बूंदें देखेंगे। कारण बता सकते हैं? बिल्कुल। देखिए, यह हवा में मौजूद जल वाष्प के संघनन के कारण होता है। किसके कारण होता है? संघनन के कारण होता है। हवा में पानी जल वाष्प के रूप में उपस्थित होता है। जब यह ठंडे पानी की बोतल के संपर्क में आता है तो यह संघनित हो जाता है और पानी की बूंदों में परिवर्तित हो जाता है। दोस्तों, किसमें परिवर्तित हो जाता है? पानी की बूंदों में परिवर्तित हो जाता है दोस्तों। अब देखते हैं प्रश्न नंबर छः। चश्मों के लेंस साफ करने के लिए लोग उस पर फूंक मारते हैं तो लेंस भीग जाते हैं। लेंस क्यों भीग जाते हैं समझाइए। देखिए दोस्तों, जब हम फूंक मारते हैं लेंस पर तो जो वायु होती है वह दोस्तों कैसी होती है? गर्म होती है। जब वो लेंस पर पड़ती है तो वह संघनित हो जाती है, जिससे लेंस क्या होते हैं? लेंस आपके यानी कि वो जो क्रिया होती है वह संघनित हो जाती है, जिससे लेंस कैसे हो जाते हैं? गीले हो जाते हैं और हम लेंस को आराम से साफ कर लेते हैं। दोस्तों फिर से सुनो, जब हम अपने मुंह से लेंस पर फूंक मारते हैं तो जो मुंह से निकलती हुई वायु है वह गर्म होती है। जब लेंस पर पड़ती है तो वह दोस्तों धीरे-धीरे ठंडी हो जाती है। ठंडी होने के बाद वह दोस्तों संघनित हो जाती है। संघनित होने के कारण लेंस जो है वह भीग जाता है, उसको फिर हम लोग साफ कर लेते हैं। दोस्तों लेंस को हम क्या करते हैं? किसी कपड़े से साफ कर लेते हैं। और आपको अपने मुंह से निकलती वायु चेक करनी है दोस्तों, गर्म वायु, तो आप ठंडी के मौसम में चेक कीजिए, आपके मुख से धुआं जैसा निकलता है। वो किस कारण निकलता है? इसी कारण दोस्तों निकलता है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सात, बादल कैसे बनते हैं? दोस्तों बादल बनने का एक ही तरीका है, जल का वाष्पीकरण। जब जल का वाष्पीकरण होता है, धीरे-धीरे बूंदें जो ऊपर उठती हैं और इतनी ऊपर उठ जाती हैं कि वहाँ पर टेम्परेचर हो जाता है कम दोस्तों, फिर ये किसका रूप धारण कर लेती, बादल बन जाते हैं। और जब ये बूंदें अत्यधिक भारी हो जाती हैं फिर कुछ समय बाद बारिश हो जाती है, पुनः वो बादल बरस जाते हैं और वह पानी कहाँ आ जाता है? तालाबों, नदियों, झरनों इत्यादि महासागरों में आ जाता है। अब प्रश्न नंबर आठ देखते हैं, सूखा कब पड़ता है दोस्तों? सूखा जब पड़ता है जब एक क्षेत्र पर एक या दो वर्षों या तीन वर्षों तक बारिश ना हो दोस्तों।
और वहाँ उस क्षेत्र की जो भूमि की ऊपरी परत है वह वाष्पीकरण की क्रिया करती रहती है, करती रहती है, जिससे वह परत सूख जाती है, उसकी नमी खत्म हो जाती है दोस्तों, और वह क्षेत्र सूखा घोषित हो जाता है। दोस्तों उम्मीद है कि ये आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर दोस्तों ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। दोस्तों इस तरीके की वीडियो आपको लगातार मिलते रहेंगे। दोस्तों thank you.